केरल के कोट्टयम जिले की 16 बरस की एक लड़की ने जब बिहार जाने का फैसला किया तो उसे स्वीकार करना उसके दक्षिण भारतीय परिवार के लिए बहुत ही कठिन था।
तो घर में काफ़ी परेशानी हुई उस समय, क्योंकि आ, मैं बड़ी थी और बच्चों बाकी लोगों को संभालने उस सब में मेरी भूमिका थी। तो इसलिए मेरे दादा दादी और नाना नानी सबको ही मुझको समझाने में लगे अपना, लेकिन मैं आने के लिए तैयार हो गई और मैं उसे फिर बदलने के लिए तैयार नहीं हुई, तो वही हुआ।
बिहार में भी अपने दूसरे दोस्तों की तरह स्कूल में पढ़ाना सुधा को रास नहीं आया। स्कूलों में पढ़ाने तो वो आई भी नहीं थी, वो तो आई थी कुछ अलग करने।
मैं आई थी गरीब के खोज में या गरीब से भेंट करने के लिए और उन लोगों के लिए कुछ करने के लिए। तो मैं जैसे जैसे मुझको मौका मिला, स्कूल में कम समय देने लगा और गांव तरफ जहाँ आम आदमी रहते थे उन लोगों की ओर मेरा ध्यान गया और मैं धीरे धीरे पूरा समय उन लोगों के लिए देने का मेरा मुझको जैसे मौका मिला मैं उन लोगों के लिए समय देना शुरू किया।
बिहार की अति पिछड़ी मुसहर जाति की नारकीय स्थिति ने सुधा को मुसहरों के लिए कुछ करने को प्रेरित किया। बलात्कार की एक घटना ने तो उन्हें पूरी तरह झकझोर दिया।
वो बच्ची के साथ सामूहिक बलात्कार हुआ और पुलिस के पास गए तो उन लोगों का कहना है कि ये गंदी, इतनी गंदा कपड़ा पहने हुए ये, ये लड़की के साथ कोई रेप करेगा। और महिलाएं इतना मैंने एकदम तय किया कि जब तक केस दर्ज नहीं होगा हम लोग इधर से हटेगा नहीं। तो पुलिस ने मुझको अकेले बुला के हमसे पूछा, अभी आप भी बताइए, आपको लगता है ये लड़की के साथ कोई रेप कर सकते हैं? तो जब प्रशासन का मानसिकता यही है तो आप कोई भी सोच सकते हैं कि यदि कुछ महिलाएं अकेले जा कर के एक थाना में बोल देंगे देखिए मेरे साथ रेप हुआ और वो गंदा कपड़ा पहने हैं तो उसका मतलब उनके साथ रेप नहीं हो सकता है। मैं देखती हूँ यौन शोषण, रेप, उसके लिए कोई छुआछूत नहीं है, दारू का व्यवहार के लिए छुआछूत नहीं है। उस समय छुआछूत द्वार के बाहर खड़े होता है, ठीक है। तो वो केस माने हम लोग उधर तीन घंटा रहे और बिना दर्ज करके हम लोग वापस नहीं आएंगे। तब पुलिस अंत में केस दर्ज किया।
पिछले 20 वर्षों से साईकिल वाली दीदी इन्हीं मुसहरों के संग इनकी ही बस्ती में रह रही हैं। अपने परिवार से दूर अकेली सुधा हर वह काम कर रही हैं जिससे मुसहरों की स्थिति में सुधार आए, चाहे वह मुसहरों को शराब से दूर करना हो, बच्चों को पढ़ाना, एसएचजी के माध्यम से महिलाओं को अपने पैरों पर खड़ा करना।
बस्ती की साफ सफाई पर sudha की सबसे बड़ी चुनौती मुसहरों में स्वाभिमान जगाना तथा उन्हें शिक्षित कर अपने पैरों पर खड़ा करना है।
ऐसे मुसहर लोगों के बीच में कोई ऐसा एक, आ, ये नहीं है, एक परंपरा नहीं है कि कोई मैट्रिक पास किए तो उसको एक छोटा नौकरी मिला। उसको यदि तीन हज़ार रुपया भी, भी महीना मिलेगा ना, वो परिवार चलाएगा अच्छा से। इस तरह का इतना माने निम्न उम्मीद को आप बढ़ावा नहीं देंगे तो फिर वो समाज के लिए वो बहुत महत्वपूर्ण है। वो समाज के लिए उस तरह की छोटी-छोटी चीज़ें करके उसको बढ़ाने का, आ, कदम उठाना है। यही मेरी अपेक्षा। सबसे ज़रूरतमंद से नीचे से आप शुरू कीजिए। विकास जो हमेशा ऊपर से आ रहा है उसको थोड़ा रोकिए, नीचे से शुरू कीजिए और देखिए इधर आपको कितना रिस्पॉन्स मिलेगा।
sudha की 20 वर्षों की तपस्या का परिणाम अब नजर आने लगा है। भारत सरकार ने भी इनके प्रयास की सराहना की और देश का चौथा सबसे बड़ा नागरिक सम्मान पद्मश्री देने का फैसला किया। 26 जनवरी 2006 को भारत के राष्ट्रपति डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम ने sister sudhavarghese को पद्मश्री प्रदान किया। sudha जी इस सम्मान का श्रेय भी मुसहरों को ही देती हैं।
उनका सहयोग से मुझको बहुत प्रोत्साहन मिला। तो वे लोग सबसे पहले मैं हमेशा मुझको मैं बताती भी हूँ, उन लोग नहीं रहते तो मेरा ये <laughs> पद्मश्री नहीं मिलते, तो ये उनका श्रेय तो उन्हीं का है।
राज्य सरकार भी sudhavarghese को अपना सहयोग दे रही है। सरकार ने यह भवन उन्हें छात्रावास के लिए दिया है। आज इसमें 100 से ज्यादा मुसहर जाति की छात्राएं रह रही हैं। पूरे छात्रावास का खर्च भी सरकार द्वारा अनुदान में प्राप्त होता है।
ये हॉस्टल के लिए जो मकान है ये वेलफेयर डिपार्टमेंट बिहार सरकार का हमको दिए हैं नारी गुंजन को, तो ये एक बहुत बड़ी मदद हो गई। नहीं तो हम कहीं पर इतना बड़ा मकान ना बना सकते थे या किराए में ले सकते थे इतने करीब एक सौ लड़कियों को रखने के लिए और हॉस्टल चलाने के लिए। ये सबसे बड़ी मदद हो गई।
sudhavarghese की सफलता ने एक बार फिर यह प्रमाणित किया है कि मंजिल अगर सही है तो यह कतई फर्क नहीं पड़ता कि आप अकेले चल रहे हैं या बहुतों के साथ। आपके कदम अगर नेक है तो बाकी कदम खुद ब खुद आपके साथ हो लेंगे।
गीत गाते चलो गुनगुनाते चलो, हम तुम मिलकर बदले इस दुनिया के रंग।